अधार कार्ड उभोकताओं के लिए बड़ी खबर है अब युनिक आइडेंटिफिकेशन अथोरिटी ओफ इंडिया ने आधार एप लाँच कर दिया इस एप की मदद से आप अपने आधार कार्ड की डिटेल्स को मुबाईल में सेव कर सकेंगे जिससे वाईसी करने से लेकर दूसरे कई काम बहुत आसान तरीके से पूरे हो जाएंगे जिनके लिए आधार जरूरी होता है इस तरह अपने फोन में करें आधार एप डाउनलोड अपने स्मार्टफोन पर गूगल प्ले स्टो पर आधार मुबाईल टाइप करें और सर्च करें या फिर डेस्क्टॉप पर https कोलन स्लाश स्लाश प्ले डॉगल डॉगल डॉट कॉम स्लाश स्टो स्लाश अप्स स्लाश डीटेल्स itequals in.gov.uodai.madhaplus पर क्लिक करें फिर इसके बाद आधार कार्ड के अप को अपने मुबाईल पर इंस्टाल करें अप इंस्टाल करने के बाद अपना आधार नमबर, नाम और पिन कोड की डिटेल्स को सबमिट करें डिटेल्स सबमिट करने के बाद आपको इसे वेरिफाई करना होगा इसके लिए एप की तरफ से एक SMS आधार सबब पर भीजा जाएगा डिटेल्स वेरिफाई होने के बाद आपकी फोटो सहित बाकी डिटेल्स आ जाएंगी वही इस आधार मुबाइल एप के जरिये आप किसी को भी अपनी डिटेल्स इमेल और व्यूटूप से शेर कर सकेंगे जिसके बाद आधार कार्ड की फोटो कॉपी कराने की जरूरत नहीं पड़ेगी इसके जरिये वाइसी के वक्त किसी भी तरह का अकाउंट आसानी से खोला जा सकेगा एप में आप अपने पास्वर्ट को भी आसानी से बदल सकते हैं अब बैंक उनलाइन वेरिफिकेशन कर सकेंगे जिससे लोगों को बैंक में अकाउंट खुलवाना पहले से आसान होगा साथ ही सरकार के लिए नकद सबसिडी देना भी आसान हो जाएगा इस एप का अंड्रोइड वर्जन लाउंच हुआ है जिसको गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड किया जा सकता है